डियर स्टूडेंट्स, आज हमें The Fowler and the Quails की Exercise करनी है फिफ्थ के इंग्लिश की। पहला question, answer the following questions. How did the fowler catch the quails? सही फाउलर ओस, जानवर शिकारी ओस, ये इन बटेरों को कैसे पकड़ता था, कित पे ओस यमन रटान? He used to imitate the note of a quails, quail till the birds till the birds had been drawn together. He flung his net over them and wiped the sides of the net together so as to get them all huddled up in a heap. क्या ओस करान कम, यह ओस यमनय हज आवाज़ कड़ान, यह ओस इहंजी आवाज़ कड़ान यमन जानवरन हज, युस जन यिथ पٲٹھۍ हुम ٲسۍ करान आवाज़ तमी आय ओस यह आवाज़ करान। जानवरन ओस लगान धोख कि ये हमारा ही कोई साथी है। तो जानवर एक साथ मिलकर जमा हो जाते, एक ही जगह जमा हो जाते हैं। इसके बाद ये क्या करता है, अपने इस नेट को इन पर डालता है और इसको फिर एक साइड में वो मतलब खींचता तो इत कन ٲسۍ यम सारी फसान। पत ओस करान यमन यह कम, मारान करान तो बरान बरान अत यह हज़ पन्ने अत टोकरी मज, तो ऐसे ही इसको इनको सोल्ड करता। ये इसका ये मतलब जो इस शिकारी के ये रोज़मर्रा का ये मामूल था। ये इनको ऐसे ही पकड़ता था, ये उस ऐसी आवाज़ कड़ा तो आवाज़ के बाद वो जमा हो जाते थे, फिर इनको जाल फेंकता था। ऐसे इसका रोज़मर्रा का दस्तूर था। What trick did the quails play on the fowler? अब क्विलों ने भी एक तर, तरकीब सो, सोची, तो वो क्या थी? युस जन यमो यमन वोन मतलब पनन यम युस जन यमन लीडर क्विल ओस, युस जन अम तम तरकीब यमन वन, तथ मज क्या ओस? The quails played a trick on the fowler by flying together and throw the throw the net on a thorny bush. यह क्या यम क्या ٲسۍ करान, युथुے ہُہ لگان اوس پَنُن نیٹ دٔرِتھ, یِم ٲسۍ اَمی ساتہٕ کَلہٕ کَڑان اَمہِ مٔنٛزۍ, एकदम ही उड़ते थे, एक साथ उड़ते थे और इसको दूर कहीं ऐसी झाड़ियों की झाड़ियों पर पहुंचाते। तत जंड इलाकस जंड एरियास मज तत ٲسۍ यिम वसान और वो नीचे से फिर आज़ाद खुद को आज़ाद करते थे और का उस नेट वहीं रहता था। यह यह हेच यमो trick.
What did the fowler's wife tell him when he returned home empty handed? उनसे तम क्या वोन? Fowler की जो बीवी थी उसने उससे क्या कहा जब वो रोज़ खाली हाथ घर आता था? जब शिकारी रोज़ खाली हाथ घर आता था तो उसने उसको क्या कहा? His wife grew angry. सीधी सीधी सी बात है, उसको बहुत शरारत आ गया, बहुत शरारत चढ़ गया और said and said day by day you return empty handed. आप हर रोज़ खाली हाथ यहाँ वापस आता है। I suppose you have got second establishment to keep up elsewhere. मैं आपसे मैं आपको तजवीज़ देती हूँ कि आप अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी को गुजारने के लिए कोई और जॉब ढूंढिए, कोई और जगह चुनिए आप। यानी ये सही पेशा आपके जो आपका ये पेशा है इसको आप चेंज करिए, क्योंकि आप हर रोज़ खाली हाथ घर लौटता है, क्योंकि औरत ज़्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं करती, वह तब तक मर्द को बर्दाश्त करती है जब तक मर्द कमाऊ हो, कमाऊ हो, कमाने वाला हो, कमाता रहेगा। और अगर इसको मामूली फ़र्क आ जाएगी तो औरत, हर कोई औरत ऐसे ही करती है। Why did the quails wrangle? Why did the quails wrangle? तिमन क्या गई, तुम क्या लग सह टांटिंग करने, बैंडिंग करने अख किस सत ये मतलब तुम अख किस पे वो यित पे जानवर सह चिर चिर करान तो ये क्या वजह हो गया यित पे हसा जानवर ژُوان आसान। ऑन their feeding ground, युस तिमन ये फीडिंग ग्राउंड ओस जहाँ वो खाते पीते थे, यतत तिमन कह आसान अत ग्राउंडस मज आसे आसान, मतलब हो सकता है तथ मज आसान कह तुम चीज़ आसान यम खिवान आसान। They the quails quarreled as यम हसा लग अत मज ژुवनी वजह as one of the them alighted accidentally upon other's head. यानी अत मज हसा लग एक्सीडेंटली अक सद सत हसा पे बीٚयि सٕنٛدِस कलस पे, अक सुंद पंज पेو بیٚکہِ سٕنٛدِس कलस पे या अक सٕنٛز ठिल लज بیٚکہِ سٕنٛدِس कलस, लेकिन it was in only an accident not deliberate attempt. On this अत चीज़स पे लग यम अख अकिस सत ژोवनि। हम वोन ये किसने किया? उसने दूसरे ने कहा कोई बात नहीं, ये तो मैंने एक्सीडेंटली किया, मैंने डिलिबरेटली नहीं, नहीं नहीं आपको आगे नहीं, ऐसी नहीं हुए, तो हो गया ये डिसाइड हो गया कि ये फिर एक दूसरे के साथ क्वारल करने लगे। Why did the leader quail decide to leave? अब लीडर क्वेल ने क्या क्यों डिसाइड किया कि इस जगह को वो, वो छोड़ेगा? क्योंकि उसने डिसाइड किया कि उसने इस जगह ही को छोड़ा। वजह येतत यम युस यह जंगल येतत यम बसान ٲسۍ, यथ जंगलस मंज़ यम ٲسۍ, वों कोर लीडर क्विल ने अब यह डिसाइड किया कि मैं ये जगह ही छोड़ूंगा। Leader Quail found the unity was broken and safety was lost. Leader Quail ने जब ये देखा कि अब इनके जब ये जो हमारा ये ग्रुप है इसके बीच अब इत्तेफाक है वो ब्रेक हो गया, वो टूट गया, तो इसके साथ इत्तेफाक ब्रेक होने के साथ हमारी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी भी ब्रेक लॉस्ट हो गई, ज़ाया हो गई, लॉस्ट हो गई। So he decided to leave the spot along his followers, follower, followers जो इसके मानने वाले थे। अब इसने ये डिसाइड किया कि अब ने हमने इस स्पॉट को ही अब हम छोड़ेंगे। तो उन्होंने ये वही किया जैसा उन्होंने डिसीजन लिया। What made the Fowler successful in the end? किस चीज़ ने फाउलर को लास्ट पे आखिर पे कामयाब किया? किस चीज़ ने इस जो ये फाउलर था किस चीज़ ने इसको कामयाब किया? The Fowler was successful in the end because Quails did not show the unity in lifting the net. जिस वक्त इन पर शिकारी ने अपना ये जाल फेंका तो उन्होंने उसमें कोई जो जिस तरह वो उससे पहले इत्तेफाक से उसको एकदम उड़ाते थे, वो खुद एकदम उड़ते थे और साथ ही उस नेट को भी अपने साथ ले जाते। लेकिन इस इस दिन क्या हुआ क्योंकि इनके दरमियान झगड़ा हो चुका था। अब एक दूसरे से कहने लगा कि अब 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 मैं देखूं कि आप ये नेट उठाएगा या नहीं। अब आप अगर आप खुद को पहलवान समझता है तो उठाओ, मैं आज तक मैं ही इसको उठा रहा था। दूसरे ने कहा नहीं, अब हम ही मानते हैं कि हम अगर आप आप पहलवान हैं, आप ज़बरदस्त हैं तो आप उठाए। तो इस तरह ये एक दूसरे के बहस में उलझ पड़े। तो जब जिस जिसने मौका किया, जिसने फराहम किया मौका इस शिकारी को कि इसी देर देर उसने ऐसा ही किया जैसा वो करता था, नेट नेट को एक साइड में खींचता और इन सबों को एक जमा करके इनको फिर वही करता जो इसका वो, जो इसका जो इसका पेशा था, इनको मारता था फिर बेचता था, जिसकी जिसकी जो फिर अपने ज़रिए ये इसका ज़रिए माश था। तो इस तरह शिकारी को फ़ायदा पहुंचा, उनकी जो वो जिनके दरमियान जो वो लड़ाई झगड़ा ना इत्तफाकी हुई थी, ना इत्तफाकी की से की वजह से उनका जो मुखालिफ यानी इनका मुखालिफ फाउलर था उसको फ़ायदा पहुंचा और इनको ना इत्तफाकी की वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ा। ये हमारे लिए एक दरस भी है कि जो ये स्टोरी है असल में इंसानों के लिए, बच्चों के लिए, जो सुनने वाले हैं उन सबों के लिए दरस है कि जब जब हमें हमारे दरमियान ना इत्तफाकी हो जाएगी, चाहे वो घर की बुनियाद पे हो, घर में हो, गाँव में हो, शहर में हो, मुल्क की बुनियाद पे हो तो इंसान को नुकसान का सामना करना पड़ता है। माली भी हो सकता है, जानी भी हो सकता है और इसके अलावा बहुत सारे किस्मों के नुकसानात मतलब हो सकते हैं। तो बाकी इंशाअल्लाह आइंदा, शुक्रिया।